हेलो एवरीवन, आ गई हूँ मैं अपनी नेक्स्ट video के साथ आपके लिए एक बहुत अच्छा सा ट्यूटोरियल लेके, जिसमें आज मैं आपको सिखाऊंगी कि आप घर पर ही मार्केट जैसी प्रोफेशनल mehndi cone कैसे बना सकते हैं। दोस्तों, आपको सिर्फ इसके लिए लगेगा कुछ इस तरह का ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक शीट, एक सिजर mehndi cone को कट करने के लिए और एक rubber. जी हाँ, बस आपको इतने ही सामान लगेंगे। मैं आपको बिना किसी टेप, बिना किसी झंझट के सिर्फ एक rubber से mehndi cone बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये प्लास्टिक शीट आपको इजीली किसी भी स्टेशनरी शॉप में मिल जाएगी। अगर आपको ये प्लास्टिक शीट लाने में कोई दिक्कत हो रही है तो आप अपने जो कपड़े में ऐसा ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक शीट मिलती है कपड़ों के साथ, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। बस आपको करना ये है कि इसका एक स्क्वायर ऐसा कट करके पीस अलग निकाल लेना है और फिर इसे ऐसे ट्रायंगल में बनाते हुए ये कुछ तिकोने आकार में कट कर लेना है। मैंने पहले से कट करके रखा है, मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए, आपकी प्लास्टिक शीट ना तो ज़्यादा हार्ड होनी चाहिए ना ही ज़्यादा सॉफ्ट होनी चाहिए। इतना बस होना चाहिए कि वो इजीली फोल्ड हो सके और आपको उसे होल्ड करने में कोई दिक्कत ना आए। चलिए तो स्टार्ट करते हैं mehndi cone बनाना। आपको उसके लिए करना ये है कि सबसे पहले आपको एक एज पकड़ना है कोन का इस तरीके से, और यहाँ से मिडल पोर्शन पकड़ना है कोन का। ये देखिए, अब आपको ऐसे ये दो फिंगर को कैंची की तरह चलाते हुए यहाँ पे होल्ड करना है इस तरह, और यहाँ से अंगूठे से प्रेस करते हुए ये एजेस को मिलाते जाना है। बस आपको ये फोल्ड करते जाना है। यहाँ से प्रेस किया और यहाँ से इसको दबाया, ये एक राउंड, फिर यहाँ से प्रेस किया और फिर एक राउंड दबाया। अब फिर आपको यहाँ से होल्ड करते हुए इसे राउंड करना है और फिर इसी तरह यहाँ से होल्ड करते हुए एक और राउंड करना है। एंड में आप देखेंगे कि ये एज बच रहा है, इस एज को भी कवर करते हुए आपको यहाँ से इस तरीके से होल्ड करना है। और आप ध्यान रखेंगे कि कंटिन्यूअस आपका हाथ यहाँ रहना चाहिए, नहीं तो आपका ये जो शेप है, ये कोन, ये ठीक से नहीं बनेगा। तो आप इसे यहाँ से ऐसे होल्ड कर लीजिए और देखेंगे कि आपकी mehndi cone एकदम रेडी है। मैं आपको यहाँ पे कोई टेप वगैरह लगाना नहीं बताऊंगी, क्योंकि होता क्या है मोस्टली घरों में ईजिली टेप वगैरह कई बार हमें मिलता नहीं है। तो मैं आपको बताऊंगी कि सिर्फ इसको rubber से कैसे कंप्लीट करें। आप यहाँ से इसे ऐसे होल्ड करें और थोड़ा सा मोड़ते हुए, ये देख पा रहे हैं आप, ऐसे मैंने पकड़ रखा है कुछ इस तरह। बस आपको करना इतना ही है और यहाँ से मेहंदी अपनी पोर करनी है। तो चलिए मैं इसमें मेहंदी भर लेती हूँ। मैंने ये mehndi cone अच्छे से फिल कर लिया है। बस आपको ध्यान इस चीज़ का रखना है कि ये जो एज है वो आपको हमेशा होल्ड करे रहना है और ये एंड में आपको ये देखिए एंड तक मेहंदी नहीं भरनी है, थोड़ा सा डिस्टेंस छोड़ के रखना है। यहाँ से आप दबा के रखेंगे, ये देखिए, और पूरा ऊपर तक भी हमें फिल नहीं करना है। चलिए तो अब मैं इसको rubber से आपको सील करना सिखाती हूँ। ये एंड हमेशा आप रखेंगे पकड़ के और ये देखिए इसको थोड़ा सा बस होल्ड करना है। अब ये फ्रेंड्स इसी तरीके से मैं आपको थ्रेड से और या फिर सिर्फ एक टेप की मदद से भी mehndi cone बनाना सिखा सकती हूँ। अगर आपको वो video भी चाहिए तो मैं आपके लिए वो video ज़रूर बना दूँगी। आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आपको वो video चाहिए या नहीं। जैसे कि मैंने इसमें सिर्फ एक rubber का यूज़ किया, मैं इस पर सिर्फ एक थ्रेड का या फिर सिर्फ एक टेप से mehndi cone बनाना आपको सिखा दूंगी। आपको अगर वो video चाहिए तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आई है तो प्लीज़ यार जाके जल्दी से like कर दो video को। आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करने में बहुत सपोर्ट करता है, बहुत मेहनत लगती है यार वीडियोस को बनाने के लिए, तो आप इसको बस एक लाइक कर दो जिससे मेरा मोटिवेशन बना रहे और आगे भी मैं ऐसी ही अच्छी अच्छी video आपके लिए लाती रहूं। और अगर आपको कोई क्वेश्चन वगैरह पूछना हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे या फिर नीचे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं।